मुझे दोष न देना जग वालों, मुझे दोष न दे जग वालों, हो जाऊं अगर मैं दीवाना चंदन सा बदन। कहने का मतलब यही है, जो मर्जी कहो आपका भाव प्योर होना चाहिए। tera shath गए तो मुझे क्या फिक्र गए, तेरा
tera shath he to मुझे क्या फिक्र है,
ये बाबा तेरी रहमतों का असर है, तेरा मैं इस गली में करीब आया हूँ दस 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 ग्यारह साल के बाद आया हूँ ग्यारह पे।
है तो।
मुझे आज भी याद है, सामने एक, एक बड़ी प्रसिद्ध धर्मशाला है हमारी, मैं वहां पर करीब छह घंटे बैठ के गया। कितने दिन? छह घंटे। और यहाँ पर बैठने से ना कभी अपने आप को ये मत सोचना कि दरबार में बैठने से आपको कोई तकलीफ होगी, आपका ईगो हर्ट हो जाएगा ना। यहाँ जितनी देर बैठोगे ना उतना तपोगे,
शीतल शीतल भाई, आजकल यही चीज है कि आजकल के सिंगर्स को सब्र नहीं है,
तपोगे। हमने, मैं प्रिंस भैया, मैं आपको नहीं जानता, थोड़ा सा थोड़ा बहुत फेसबुक से जानता हूँ आपको, लेकिन वैसे आपसे मेरी पहली मुलाकात है आज। इस दरबार में छः छः घंटे, सात सात घंटे, आठ आठ घंटे बैठे हम, आठ आठ घंटे। और उसके बाद भी आठ घंटे के बाद जब ये पता पड़ता था ना कि यार अब अपना नंबर आएगा,
उस समय आरती हो जाती थी।
उस समय कोई बड़ा Singer फिर आ जाता था, नामी Singer. तो नामी सिंगरों ने कुछ तो किया होगा, तब उन पर उतनी कृपा हुई। वो सब्र रख कर चलो, वो बात रख कर चलो। इस दरबार से कभी कोई खाली नहीं गया, ना कोई जाएगा। इस दरबार से हमेशा मिला गए, मिलता रहेगा, लेकिन तेरे मन में वो सब्र होना चाहिए। आठ घंटे बाद भी एक भजन गाने को मिला, म्यूजिशियन भग गए, यार हम तो नहीं बजा रहे। उसके बाद तालियों पे गा लिया कि आप सब बैठे हैं, आप सब में कभी चेहरे पे गुस्सा नहीं लाए। यहाँ गुस्सा करके मिलेगा क्या? यहाँ क्या मिलेगा गुस्सा करके, आप बताओ? कुछ मिलेगा? कुछ भी नहीं। बाबा के दरबार में जैसे जो जो मर्जी बोल भी देना, दो बात, कोई बात नहीं। मेरे को याद है, मैं ये बात कभी कभी बोल देता हूँ, इस दरबार में कभी भी अकड़ना नहीं चाहिए। इस दरबार में हमेशा सरल रहो। न जाने कितने बड़े बड़ों की अकड़ निकल गई, हम तो कुछ भी नहीं है। ज्यादा उड़ने वालों के बात सही है, लेकिन वो शब्द नए हैं, बात अलग है। बात तो वही है ना, किस किस के नहीं कटे? कंस के नहीं कटे क्या? रावण जैसा ब्राह्मण विद्वान नहीं कटे क्या? जो भी ज्यादा हुआ उसका तो धन्यवाद करो। tera shath गए तो मुझे क्या फिक्र है, tera
मुझे क्या tera shath he to मुझे क्या फिक्र है,
ये बाबा तेरी रहमतों का असर है, tera
है तो
नहीं कोई चिंता ना अंधेरों का डर है, नहीं कोई
नहीं कोई चिंता अंधेरों का डर है,
ये बाबा तेरी रहमतों का
का असर है
tera
है तो।
नजर लगाए लाख जमाना, नजर लगाए
नजर लगाए लाख जमाना,
मेरी मुस्कुराहट मेरी हर खुशी को, मेरी मुस्कुराहट मेरी हर
मेरी मुस्कुराहट मेरी हर खुशी हो,
हो नजर क्या लगे जिस पे तेरी नजर है, नजर क्या
नजर क्या लगे जिस पे तेरी नजर है,
ये बाबा तेरी रहमतों।
का असर है।
मेरी एक छोटी सी सोच है, यहां पर आकर शिकायतें नहीं करनी चाहिए। इस दरबार में आकर आपको खूब दिया परमात्मा ने, आपके घर में दो बच्चे हों, अगर आपको मेरी बात समझ में आएगी तो शायद फिर उसके बाद आप कभी यहाँ शिकायत नहीं करोगे। और आपने उन दोनों बच्चों के लिए खूब एफर्ट्स किए हों, खूब मौज कर रखी हो। एक बच्चा जो मिले वो चुपचाप ले और मुस्कुराता हुआ कहे पापा बहुत बढ़िया, आप बहुत बढ़िया हो, कोई शिकायत नहीं करे, कोई डिमांड नहीं करे। और एक बच्चे को सब कुछ देने के बाद भी वो रोता हुआ पहुंचे आपके पास। एक दिन आएगा, आप पूछोगे बेटा क्या तकलीफ है बता मुझे, कहोगे पापा ये दिक्कत है मुझे चाहिए, तो आप कहोगे ठीक है ले बेटा ले जा। फिर दूसरे दिन फिर आ जाए रोता हुआ, क्या बेटा क्या दिक्कत है तुझे, कह रही ये दिक्कत है, फिर बेटा ना दिया चल दे ले जा। अब वो जब आए वो तब रोता हुआ आए सब कुछ मिलने के बाद भी, तो क्या करोगे बताओ? दो पड़ेंगे कान पे, क्योंकि तेरा काम ही है रोना, तू रो बैठ के बस, सब कुछ मिलता है उसके बाद भी रो रहा है।
वही हाल यहाँ पर भी है, सब कुछ देता है, उसके बाद भी काय को रोते फिर रहे। धन्यवाद करो ना उसका जितना कर सकते हो। बाबा तेरी कृपा है, तेरी दया है, तेरा प्रेम, तूने बहुत मौज कर रखी है, बहुत मौज कर रखी है। मैं मैं क्यों मैं रोने लगा तो मेरी मेरे को जो लोग देखते हैं, जो हमें फॉलो करते हैं, वो क्या कहेंगे? वो कहेंगे यार क्या कहेंगे, बिना मतलब के खाटू जाता है, वहां जाकर भी दुखी है तो फिर जाने का फायदा क्या? जब ये दुखी है, चौबीस घंटे दर्शन करता है, जब ये दुखी है तो जो मिल जाए वो ठीक है, आपकी कृपा। बने चाहे दुश्मन जमाना ये सारा, बने चाहे
बने चाहे दुश्मन जमाना ये सारा,
तू साथी है तो सब मुझे गए गवारा, तू साथी है तो सब मुझे।
तू साथी है तो सब मुझे है गवारा।
सोनू वो मिटे जो बना खुद के दम से, सोनू वो मिटे जो बना खुद के,
ना खुद के दम पे
वो कैसे मिटे जिसको तूने संवारा। tera shath he to, tera shath he to मुझे क्या फिक्र है, ये बाबा तेरी रहमतों।
रहमतों का असर।
इसलिए जीवन में एक बात सीख लो, जब भी जैसी भी जिस अवस्था में भी रहो, को मौज है। कोई पूछे कैसे हो, मौज कर रखी है बाबा ने, जिस अवस्था में भी हो। अरे चौबीस घंटे में एक बार सरस्वती जुबान पर बैठती है, क्या पता आप बोलो मौज है और जिंदगी भर के लिए मौज हो जाए आपकी। वैसे तो कोई दिक्कत है ही नहीं, हमेशा बोलो मौज है, खूब कृपा है, खूब दया है, खूब आशीर्वाद है। तो आइए फिर पुनः दोनों परिवारों को बहुत बहुत बधाइयाँ जन्मदिन की। हमारे प्रिंस भैया यहाँ पे विराजमान हैं और तमाम जितने भी लोग हैं सबको बहुत बहुत प्रणाम। जय श्री श्याम, जय श्री बालाजी, श्याम बाबा के चरणों में सबको नमन, जय बाबा की। आप सबको प्रणाम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।